सहारा समूह का नाम जैसे ही जहर में आता है, ऐसे में उनके निवेशकों को यही लगता है कि हमारा पैसा कब मिलेगा। आपको बता दें कि बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के लोगों ने सबसे ज़्यादा इस कंपनी में अपना पैसा निवेश किया है। ऐसे में निवेशकों के मन में सबसे पहले यही लगता है कि हमारा पैसा सहारा से कब निकलेगा। हालाँकि भारत सरकार ने सहारा से पैसे निकालने के लिए एक पोर्टल का निर्माण किया है, जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट जमा कर अपने पैसे निकाल सकते हैं। भारत सरकार की इस प्रक्रिया से ठीक पहले कई राज्यों के मुख्यमंत्री इस कार्य में लगे हुए थे, जिन्होंने सहारा से पैसा निकाला है और आम लोगों के बीच में बांटा भी है, जिसमें छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने खूब काम किया। हालाँकि बाद में उनकी सरकार चली गई, लेकिन केंद्र सरकार ने इस पूरी प्रक्रिया को विकसित भी किया, जिसमें कि लोग अपना पैसा निकाल सकते हैं। पिछले दिनों जिस तरह से सहारा श्री का निधन हुआ, उसके बाद एक बार फिर से लोगों के मन में इस बात को लेकर भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई कि अब क्या होगा, पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आइए अब जानते हैं सहारा से पैसा हम कैसे और किस तरह से निकाल सकते हैं। आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा विकसित किए गए पोर्टल पर तीन करोड़ लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है, जिसमें सिर्फ पाँच करोड़ रुपए मिलेंगे। यानी कि सरकार के पास सहारा से पाँच हज़ार करोड़ रुपए मिले हैं, जिसे तीन करोड़ लोगों के बीच में बांटना है। आपको बता दें कि सरकार को सभी लोगों को यह पैसा भी देने के लिए लगभग अस्सी करोड़ यानी कि अस्सी हज़ार करोड़ रुपए की ज़रूरत है। ऐसे में अब सरकार एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने जा रही है। इस पूरे मामले को लेकर सहकारिता राज्य मंत्री बी एल शर्मा ने राज्यसभा में प्रश्नकाल के दौरान बताया कि सरकार की ओर से निवेशकों का पैसा लौटाने का प्रोसेस शुरू किया गया है। उन्होंने यह भी बताया कि हमें पैसा लौटाने के लिए सिर्फ पाँच हज़ार करोड़ रुपए मिले हैं। सभी निवेशकों का पैसा लौटाने के लिए और पैसे की जरूरत होगी, जिसके लिए सरकार सुप्रीम कोर्ट का रुख करेगी ताकि सहारा निवेशकों का पैसा उनके खाते में पहुंच सके। इस दौरान बोलते हुए उन्होंने यह भी कहा कि सरकार सहारा समूह में फंसे लोगों के पैसे को दिलवाने का काम करेगी। कई लोगों को पैसे दिया जा चुका है। साथ ही साथ उन्होंने सदन को आश्वस्त भी किया कि पोर्टल पर प्रोसेस पूरा करने वाले लोगों को उनका पैसा वापस किया जाएगा। सबसे पहले छोटे इन्वेस्टर्स को पैसा दिया जाएगा, जिनकी शुरुआत दस हज़ार रुपये से की गई है। आपको बता दें कि इस प्रक्रिया के शुरू होते ही सहारा समूह के मालिक सुब्रत राय सहारा का निधन भी हो गया। ऐसे में लोगों के मन में अब इस बात की आशंका बैठ गई कि उनका पैसा मिलेगा कि नहीं। आपको बता दें कि सहारा समूह के ऊपर देश के लगभग प्रदेशों में मुकदमा दायर किया गया, जिसमें पैसे के साथ धोखाधड़ी का मामला सबसे ज़्यादा दर्ज किया गया। निवेशकों का कहना है कि उनके निवेश का समय जब पूरा किया गया, उसके बाद भी कंपनी की तरफ से उन्हें पैसे नहीं लौटाए जा रहे हैं, जिसके बाद पूरे देश में कंपनी के खिलाफ मुकदमा दायर किया गया। इधर साल 2009 में सहारा ने सेबी के पास आईपीओ खरीदने के लिए चौबीस हजार करोड़ रुपए जमा किए थे, जिससे बाद में सेबी ने इन पैसों के बारे में विवरण मांगा और सहारा उसे देने में असमर्थ हो गई, जिसके बाद सेबी और सहारा के बीच में मामला फंस गया।
यह प्रक्रिया लंबे समय तक चली। हालांकि बीच में यह मामला सुप्रीम कोर्ट में भी गया, लेकिन वहां भी कुछ ठोस पहल नहीं निकल सकी, जिसके बाद केंद्र सरकार ने इसमें हस्तक्षेप किया और कोर्ट के आदेश के बाद सहारा को पैसे लौटाने की बात कही गई, जिसमें सबसे पहले किस्त पाँच हज़ार करोड़ रुपए दिए जाने की बात कही गई। हालांकि निवेशकों की संख्या ज़्यादा है, ऐसे में अब पोर्टल अस्सी हज़ार करोड़ रुपए की मांग करती है। ऐसे में अब देखना है कि निवेशकों का पैसा कब तक उनके खाते में आता है। लेकिन जो सरकार की तरफ से, यानी केंद्र सरकार की तरफ से जो बात कही जा रही है, उसमें कहा गया कि जो लोग पोर्टल पर सही डॉक्यूमेंट डालेंगे, यानी कि जो सही डॉक्यूमेंट उसमें भरेंगे, उनके पास पैसे ज़रूर लौटाए जाएंगे। हालांकि जो पहला निवेश होगा, जो छोटे निवेशक होंगे जिनकी किस्त दस हज़ार रुपये के आसपास होगी, उन्हें जो है पहला पैसा दिया जाएगा दस हज़ार रुपये के रूप में। या फिर ये भी कहा गया कि जिनके पास ज़्यादा अमाउंट है उन्हें भी जो है सबसे पहले दस दस हज़ार रुपये की किस्त के रूप में उन्हें पैसे लौटाए जाने की बात कही गई है। ऐसे में सहारा निवेशकों को केंद्र सरकार की तरफ से जो है ये भरोसा दिया गया है और ऐसे में लोगों को ये बात माननी भी चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे पैसे उनके खाते में आएंगे लोगों का उस प्रोसेस के प्रति विश्वास बढ़ता जाएगा। ऐसे में केंद्र सरकार यह विश्वास दिला रही है कि आने वाले दिनों में आपके पास सहारा के पैसे ज़रूर मिलेंगे।